हेलो दोस्तों, once again welcome back to my YouTube channel commerce VANI. Friends, आज हम डिस्कस करेंगे ICSI के Announcement के बारे में जो आया है carry forward of June examination fees to December 20 examination session. इसके अंदर में हम देखेंगे कि ये Announcement में टोटल क्या-क्या बातें की गई है और जो डिक्लेरेशन फॉर्म है उसके बारे में भी हम बात करेंगे और जानेंगे कि डिक्लेरेशन फॉर्म को किस तरह से फिल करना है और किस तरह से अपलोड करना है। तो इस चीज़ को जानने के लिए आप वीडियो के एंड तक हमारे साथ जुड़े रहिए और कंटेंट अच्छा लगे तो डेफिनेटली एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, इस Announcement को देखते हैं कि ये ICSI Announcement क्या कहता है। सबसे पहले दोस्तों देखिए कि ये Announcement जो है जून 17 2020 का है, जहां पे बोलता है कि अटेंशन स्टूडेंट्स, सावधान हो जाइए स्टूडेंट्स। और यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड के बारे में बात कर रहा है, बट एग्जामिनेशन का फीस जो जून का Examination Fees है उसको दिसंबर वाले अटेम्प्ट के लिए कैरी फॉरवर्ड करने के लिए बात किया गया है। तो यहाँ पे ये बोला गया है, जैसा कि सारे स्टूडेंट्स ये जानते हैं कि जून का जो एग्जाम होना था अब वो रीशेड्यूल होके अगस्त में हो गया है क्योंकि कोविड का इम्पैक्ट चल रहा है। तो इसके वजह से कुछ स्टूडेंट्स जो जून के सेशन के लिए एनरोल किए थे अब वो चाहते हैं कि दिसंबर के लिए अपीयर करें इंस्टेड कि वो जून वाले सेशन के लिए अपीयर करें। तो स्टूडेंट जो है इस चीज़ के लिए हो सकता है कि एक कंसर्न उनके अंदर रहे कि जो Examination Fees हमने ऑलरेडी पे कर दिया है जून के एग्ज़ाम के लिए, उसका क्या होना है। तो इंस्टीट्यूट ने यहाँ पे ये क्लैरिफिकेशन दिया है कि आपका जो फीस का क्या करना है। मैं आपको बता दूं, इस Announcement में कोई भी क्लैरिफिकेशन ये नहीं आया है कि अगर आपका कोई पिछला एग्जेम्पशन है तो उसका क्या होगा। यहाँ पे सिर्फ फीस के रिगार्डिंग में बात हुई है। तो चलिए देखते हैं आगे क्या कहता है। तो ऐसे स्टूडेंट्स जो अपना एग्जाम शिफ्ट करना चाहते हैं दिसंबर वाले अटेम्प्ट को, उनको फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए इंस्टीट्यूट ने ये तय किया है कि वो जो स्टूडेंट्स ऑप्ट करना चाहते हैं दिसंबर वाले सेशन के लिए इंस्टेड ऑफ जून वाला सेशन जो है उनको अलाउ कर दिया जाएगा वो फैसिलिटी।
और यहाँ पे जो Examination Fees जो जून के अटेम्प्ट के लिए वो लोग पे कर चुके थे उसको कैरी फॉरवर्ड कर दिया जाएगा for the module for which they have enrolled. Let's suppose आपने एक मॉड्यूल के लिए एनरोल किया था और आप सोचते हैं कि अब जून का अटेम्प्ट नहीं देना है, अब दिसंबर में देना है, तो उस केस में उस पैसे को, उस एक मॉड्यूल के पैसे को आपका कैरी फॉरवर्ड कर दिया जाएगा फॉर दिसंबर अटेम्प्ट। आगे यहाँ पे बोलता है कि जो स्टूडेंट्स चाहते हैं कि एडिशनल मॉड्यूल को रजिस्ट्रेशन करें, एनरोल करें एग्जाम देने के लिए, उनको एडिशनल फीस जो है वो देना पड़ेगा। और ये जो एडिशनल फीस है ये ऑनलाइन मोड में सेपरेटली बाद में देना पड़ेगा जब एनरोलमेंट का प्रोसेस स्टार्ट होगा दिसंबर वाले एग्जाम के लिए। इसका मतलब यहाँ पे ये बोलने का कोशिश किया गया है, let's suppose आप दो मॉड्यूल अभी नहीं देना चाहते थे, आप फिलहाल एक मॉड्यूल देना चाहते थे और आपने Examination Fees वन थाउजेंड रुपीज आपने अप्लाई करने के लिए वन थाउजेंड रुपीज पे किया था इंस्टीट्यूट को। अभी आने वाले दिसंबर अटेम्प्ट में आप दो मॉड्यूल देना चाहते हैं और दो मॉड्यूल का let's suppose fees है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज, क्योंकि आप वन थाउजेंड रुपीज ऑलरेडी पे कर चुके हैं, तो इन एडिशन टू this आपको सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज जो है वो पे करना पड़ेगा, वो भी ऑनलाइन मोड में जब एनरोलमेंट प्रोसेस दिसंबर के एग्जाम के सेशन के लिए शुरू हो जाएगा। यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि partial carry forward of examination fees that shall not be allowed. इसका मतलब समझ लीजिए कि let's suppose आपने इस बार दो मॉड्यूल का रजिस्ट्रेशन किया था, दो मॉड्यूल का एग्जामिनेशन के लिए आपने एनरोल किया था और फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज दिया था, और अभी आप चाहते हैं कि हम अभी फिलहाल जून वाले अटेम्प्ट में एक ग्रुप दें और दिसंबर वाले अटेम्प्ट में सेकेंड ग्रुप दें, तो इस केस में अगर आप चाहते हैं कि सेकेंड वाला जो अटेम्प्ट है मेरा दिसंबर का, उसके लिए एग्जामिनेशन को मैं कैरी फॉरवर्ड कर लूंगा और Examination Fees फाइव हंड्रेड रुपीज क्या कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा? जी नहीं, आपको partial carry forward examination fees का अलाउ नहीं किया जाएगा। यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू से भी बोला गया है कि कोई भी स्टूडेंट जिसने अप्लाई किया है दो मॉड्यूल के लिए जून के अटेम्प्ट के लिए, बट अब वो चाहता है कि मैं एक ही मॉड्यूल दूं जून में और मैं दूसरा मॉड्यूल के लिए कैरी फॉरवर्ड फीस कर लूं अगले मॉड्यूल के लिए जो दिसंबर वाला अटेम्प्ट है, वो अलाउ नहीं होगा, यानी आपका वो पाँच सौ रुपया अलाउ नहीं होगा। यानी कि जो स्टूडेंट्स ये बेनिफिट को लेना चाहते हैं Examination Fees के कैरी फॉरवर्ड को लेके, उनका पूरा सारा जो भी आपने अभी फिलहाल एग्जामिनेशन के लिए अप्लाई किया था जितने भी मॉड्यूल के लिए, वो सारे मॉड्यूल को आपको नेक्स्ट अटेम्प्ट के लिए शिफ्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे स्टेप्स भी इंस्टीट्यूट ने डिस्कस किया है कि किस तरीके से आप ये बेनिफिट को अवेल कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं वो सारे स्टेप्स वन बाय वन।
दोस्तों, सबसे पहले आपको जो है इस वेबसाइट में जाना होगा support dot I C S I dot E D U. यहाँ पे जाने के बाद में आपको रजिस्टर्ड यूज़र पे क्लिक करना पड़ेगा और फिर आपके सामने एक यूज़र लॉगिन स्क्रीन आ जाएगा, जहां पे आपको यूज़र नेम और पासवर्ड देना है और कैप्चा कोड देना है, फिर सबमिट कर देना है। यहाँ पे बताया गया है कि जो आपका ICSI का रजिस्ट्रेशन नंबर है यही आपका यूज़र नेम है। और जैसे ही आप लॉगिन करते हैं तो वहां पे एक ड्रॉप डाउन लिस्ट के अंडर में एक टॉपिक कैटेगरी मिलेगा और टॉपिक कैटेगरी में आपको सिलेक्ट करना है Carry Forward Examination Fees. जैसे ही आप इसको सिलेक्ट करते हैं उसके अंदर में और एक सब टॉपिक मिलेगा जहां पे आपने सिलेक्ट कर देना है फ्रॉम जून 2020 टू दिसंबर 2020 और उसके बाद में आपका एक कंप्लेंट डिस्क्रिप्शन खुल जाएगा जहां पे टेक्स्ट बॉक्स मिलेगा आपको और उसके अंदर में आप राइट कर सकते हैं, उसमें लिख सकते हैं कि please cancel my enrolment for June 2020 exam session. ये लाइन आपको उस कंप्लेंट डिस्क्रिप्शन में लिखना पड़ेगा। उसके बाद में इंस्टीट्यूट के तरफ से एक डिक्लेरेशन फॉर्म आया है जिसको मैं आने वाले टाइम में अभी दिखाने वाला हूं, उसका भी प्रिंट आउट लेना है। इनकेस आपके पास में प्रिंट आउट फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है तो आप इसको हैंड रिटन फॉर्म में भी लिख सकते हैं और सारे चीज़ को ड्यूली फिल करने के बाद में आप साइन करेंगे और फिर स्कैन करेंगे और स्कैन करने के बाद में आप इसको डिक्लेरेशन को अपलोड कर देंगे डॉक्यूमेंट अपलोड ऑप्शन के अंदर में। यहाँ पे बताया गया है दोस्तों कि ये पीडीएफ फॉर्मेट में, पीएनजी फॉर्मेट में, जेपीजी फॉर्मेट में, जेपीजी फॉर्मेट में ही अपलोड कर सकते हैं और कोई फॉर्मेट में अपलोड नहीं कर सकते। और फाइल का साइज मैक्सिमम 1 एमबी ही होना चाहिए। एंड एट द एंड आपके पास में और एक कैप्चा कोड आएगा, उसको आप मेंशन करेंगे, फिर सबमिट बटन में क्लिक करेंगे। ऐसा करते ही आपका जो रिक्वेस्ट है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। और डिक्लेरेशन फॉर्म इसके अलावा आप अगर किसी दूसरे तरीके से देते हैं तो उसको माना नहीं जाएगा, यानी यही प्रोसेस में आपको डिक्लेरेशन देना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों आगे क्या बात होता है ये देखते हैं। जब इंस्टीट्यूट ये डिक्लेरेशन को रिसीव करेगा तो अपने आप वो स्टूडेंट का जो एनरोलमेंट था जून वाले सेशन के लिए उसको कैंसिल कर देगा और उसका कैंडिडेचर जो है Carry Forward कर देगा दिसंबर वाले सेशन के लिए। और यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज बोला गया है कि एक बार अगर ये Carry Forward of Exam Fees का ऑप्शन आप एक्सरसाइज कर लेते हैं और डिक्लेरेशन फॉर्म को सबमिट कर देते हैं, इसको फाइनल माना जाएगा। बाद में आप चाह के भी इसको रिवोक नहीं कर सकते या इसको चेंज नहीं कर सकते किसी भी कंडीशन में। और यहाँ पे टाइम भी दे दिया है ये विंडो को, कौन से टाइम से कौन से टाइम के अंदर में आप इस फैसिलिटी को अवेल कर सकते हैं।
ट्वेंटी जून यानी सैटरडे के दिन से लेके थर्टीएथ जून ट्यूसडे के दिन टिल मिडनाइट 23.59 आवर्स तक आप इसको अवेल कर सकते हैं। और ये एक वन टाइम फैसिलिटी है जिसको कोविड के इम्पैक्ट को देखते हुए स्टूडेंट्स लोगों को दिया गया है। इसके रिगार्डिंग में फ्यूचर में कुछ ऐसा मिलेगा ज़रूरी नहीं है। तो चलिए दोस्तों, हम वो डिक्लेरेशन फॉर्म भी एक बार देख लेते हैं कि इसमें देखते हैं क्या-क्या बातें लिखी गई है और किस तरह से इसको फिल करना है। तो सबसे पहले देखते हैं, ये जैसे कि फॉर्मेट ऑफ डिक्लेरेशन है, यहाँ पे आपने डेट मेंशन करना है। फिर ये सब्जेक्ट में आ जाते हैं कि declaration by student enrolled for June session to carry forward the fee in December session, यानी कि जो जून सेशन के लिए एनरोल किए थे अब आपका फीस को कैरी फॉरवर्ड कर दिया जाएगा दिसंबर सेशन के लिए। यहाँ पे डियर सर आई, आई के बाद में यहाँ पे स्टूडेंट अपना नाम लिखेगा, फिर रजिस्ट्रेशन नंबर लिखेगा और फिर have enrolled for June 2020 session as per the following detail. तो जून के एग्जाम के लिए जो आपने एनरोलमेंट कर रखा था उसका डिटेल यहाँ पे देना पड़ेगा। स्टेज ऑफ CS कोर्स, आप कौन से स्टेज में हैं, कौन सा मॉड्यूल आपने एनरोल कर रखा है, आपने एग्जामिनेशन सेंटर कौन सा सिलेक्ट किया है, और फिर बता रहे हैं कि it is requested that my examination enrolment for June 2020 session may be cancelled. आप मेरे एनरोलमेंट को कैंसिल कर दीजिए। I may be allowed to appear in the December session. आप दिसंबर सेशन में मुझे अलाउ करने दीजिए by carrying forward the credit of exam fees. आप मेरे फीस को भी कैरी फॉरवर्ड कर दीजिए सो that मैं दिसंबर वाले एग्जाम में मैं कोई भी फीस न दूं, इनकेस मेरा differential fees additional fees arise ना हो। I hereby undertake to pay the differential amount, जैसे कि मैंने बताया कि अगर कुछ एक्स्ट्रा पेमेंट है तो वो मैं करूंगा। और एंड में थैंकिंग यू योर्स फेथफुली के नीचे में आपने साइन करना है। फिर उसके बाद में आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर देना है और रजिस्टर्ड ईमेल आईडी देना है। इस तरीके से इस फॉर्मेट को फिल करना, इस डिक्लेरेशन फॉर्म को, और इसको स्कैन करके अपलोड कर देना है। जहां पे हम पहले देखे थे ये जो डिक्लेरेशन फॉर्म था, यहाँ पे डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देना है और मैक्सिमम ये वन एम बी का होना चाहिए। तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि जो इंस्टीट्यूट ने ये Announcement किया है, ये Announcement सिर्फ आपके एग्जामिनेशन का फीस को कैरी फॉरवर्ड के रिगार्डिंग में बात किया है। इस पर्टिकुलर Announcement में कहीं पे भी आपका एग्जेम्पशन कैरी फॉरवर्ड करने का बात नहीं किया है। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि हमने ये जो डिस्कशन किया है आपको इस चीज़ को जानने में और भी आसानी हुआ होगा। अगर पसंद आया तो डेफिनेटली लाइक कर दीजिए एंड नीचे कमेंट करिए कि आपको ये कैसा लगा, और डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए। एंड एग्जाम के लिए आप लोगों को all the very best and please take good care of yourself. Thank you very much.